नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है, गवर्नमेंट टीचर की भर्ती आ चुकी है। जी हां दोस्तों, इस साल 2021 की नई और बम्पर भर्ती होने जा रही है, जो कि सरकारी टीचर की भर्ती है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन दोस्तों जारी हो चुका है और अगर आप केवल बारहवीं पास भी हैं तो आप सभी विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, बारहवीं पास विद्यार्थियों से आवेदन मांगे जा रहे हैं। कुल पद है ग्यारह से अधिक, जो कि बम्पर भर्ती होने वाली है इस साल 2021 की। जी हां दोस्तों, अगर आप बारहवीं पास हैं, अगर आप चाहते हैं पांचवीं तक के बच्चों को पढ़ाना स्कूलों में जाकर के, तो आप सभी के लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है। तो आज के वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। हम आपको आज के इस वीडियो में गवर्नमेंट टीचर की भर्ती की पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दें। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप चाहते हैं गवर्नमेंट टीचर की आपको जॉब मिल जाए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने सभी साथियों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें। व्हाट्सएप में, फेसबुक ग्रुप में, सभी ग्रुप में शेयर कर दें ताकि आपके दोस्तों को भी गवर्नमेंट टीचर की इस नई वैकेंसी के बारे में पता चले और वो भी अप्लाई कर सकें। और दोस्तों, रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की नई भर्ती के बारे में, जो कि है गवर्नमेंट टीचर की इस साल 2021 की नई भर्ती है। योग्यता यहां पर बारहवीं पास है, केवल बारहवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप दोस्तों ग्रेजुएट पास भी हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर जरूरत नहीं है कि अगर आपके पास बीएड हो या नहीं हो, बिना बीएड के भी आप अप्लाई कर सकते हैं, बिना सीटेट के भी आप अप्लाई कर सकते हैं। केवल अगर आप बारहवीं पास भी हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, केवल आपको बारहवीं पास होना है। अगर आप चाहते हैं पांचवीं तक के बच्चों को, प्राइमरी बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और बताए अनुसार अप्लाई जरूर कीजिएगा। कुल वैकेंसी यहां पर 11,500 से अधिक है और अंतिम तिथि जो है 30 मार्च 2021 है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको पांच नई वैकेंसी की जानकारी देने वाले हैं जो कि शिक्षा विभाग की ओर से जारी कर दी गई है। जी हां दोस्तों, आपको बताएंगे एजुकेशन डिपार्टमेंट की टीचर्स की नई भर्ती के बारे में। चलिए आपको लेकर चलते हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों, इन पांचों भर्तियों की जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर Sarkari Today News dot com पर। तो आज ही गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. जैसे ही आप सर्च करेंगे आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। दोस्तों, हम सीधा वेबसाइट पर आ चुके हैं और एक एक करके आपको पांच भर्तियों की जानकारी देने वाले हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, पांचों भर्तियों की जानकारी आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें, एमएनआईटी की तरफ से नॉन टीचिंग की वैकेंसी आ चुकी आ चुकी है। मतलब कि नॉन टीचिंग के लिए यहां पर बीएड होना अनिवार्य नहीं है। अगर आपके पास में बीएड नहीं है तब भी आप नॉन टीचिंग की इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहां पर टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट है और यहां पर टेक्निकल और वर्क असिस्टेंट की पोस्ट है, सीनियर टेक्निकल वर्क असिस्टेंट की पोस्ट है, सुपरिटेंडेंट की है, जूनियर असिस्टेंट की है, सीनियर असिस्टेंट की है और, और ऑफिस असिस्टेंट की है, लैब अटेंडेंट की पोस्ट भी है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा, जो कि आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं। वहीं जॉब लोकेशन जो है राजस्थान की रहेगी। सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी एग्जाम होगी, ट्रेड टेस्ट होगी और उम्र सीमा जो है 18 से 33 साल है। अगर आपकी उम्र है 18 से 33 साल तो आप अप्लाई कर सकते हैं।
वहीं यहाँ पर आपसे एप्लीकेशन फीस जो है ली जा रही है जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस से पांच सौ रुपए। वहीं एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और वुमेन्स के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट आप जो है ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है, जैसा कि मैंने आपको दोस्तों बताया कि बारहवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप बारहवीं के अलावा ग्रेजुएट भी हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, अगर आप बारहवीं के अलावा ग्रेजुएट पास भी हैं तो आप सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दूसरी भर्ती की, जो कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा निकाली जा रही है, हरियाणा सरकार द्वारा। पीजीटी संस्कृत की वैकेंसी है, 534 पदों पर भर्ती है। आवेदन केवल ऑनलाइन करने होंगे। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। वहीं यहां पर सैलरी भी आपको जबरदस्त मिल रही है, सैंतालीस हजार छह सौ से एक लाख इक्यावन हजार रुपए पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है। सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी सबसे पहले एग्जाम होगी, उसके बाद आपकी इंटरव्यू होगी। एज लिमिट जो है यहाँ पर अठारह से बयालीस साल है और आयु सीमा में छूट लगती है रिजर्व कैंडिडेट्स को। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट पास कैंडिडेट्स के लिए काफी अच्छी वैकेंसीज है। तो अगर आपके पास में क्वालिफिकेशन है तो आज ही अप्लाई कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, तीसरे नंबर की वैकेंसी की बात करते हैं, जो कि है ओडिशा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से असिस्टेंट प्रोफेसर की है। ये भी शिक्षा विभाग की ओर से है, 504 वैकेंसी है। आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं। यहाँ पर आपकी सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस में एग्जाम होगी, उसके बाद इंटरव्यू, उसके बाद सैलरी यहाँ पर आपको पचास हजार रुपए पर मंथ मिलेगी। ओडिशा की जॉब लोकेशन है और यहाँ पर एज लिमिट जो है इक्कीस साल कम से कम है और अधिक जो एज लिमिट है वो यहाँ पर लिमिट नहीं है। तो अगर आप पचास या साठ साल तक के भी है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पर फॉर अदर कैंडिडेट्स के लिए चार सौ रुपये है और एस सी एस टी और के लिए यहाँ पर जो है बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है आप ऑनलाइन कर सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर आप देखते हैं मास्टर डिग्री मांगा गया है। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं चौथे नंबर की भर्ती की, जो कि है UP higher education services commission द्वारा असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी है एक हजार पांच सौ चार, वहीं हेडमास्टर की है तीन सौ नब्बे पद, एक हजार आठ सौ चौरानवे पद जारी कर दिए गए हैं। आवेदन केवल दोस्तों आपको ऑनलाइन ही करने होंगे। वहीं बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहां पर आपका सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। एज लिमिट जो है इक्कीस से चालीस साल है। आयु सीमा में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं यहां पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यहां पर दोस्तों आपको ग्रेजुएट के साथ में बीएड भी होना अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पांचवें नंबर की फाइनली नई भर्ती की, जो कि निकाली जा रही है Uttar Pradesh higher education services commission द्वारा। असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी है, दो हज़ार तीन पद है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करने हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में यहां पर आपकी एग्जाम होगी, उसके बाद आपकी इंटरव्यू होगी। सैलरी आपको मिल रही है पंद्रह हजार छह सौ से उनचालीस हजार सौ रुपए और आपका ग्रेड पे है छह हजार रुपए का। यूपी की जॉब लोकेशन है। वहीं बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट यहाँ पर एज लिमिट की, तो यहाँ पर आप देखते हैं अधिकतम एज लिमिट जो है बासठ साल है। एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए दो हजार है, एससी एसटी के लिए एक हजार है। पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं अब बात करते हैं कि यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, तो मास्टर डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। इन सभी के आवेदन शुरू हो चुके हैं। अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो तीस मार्च तक जो है आप अप्लाई कर दीजिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।